दिल्ली में लोकसभा की सात सीटों पर छठे चरण यानी 25 मई को मतदान हुआ था। लोगों को अंतिम चरण का मतदान समाप्त होने के बाद एग्जिट पोल का इंतजार है। जैसे जैसे अंतिम चरण की वोटिंग पास आ रही है, दिल्ली के अलग अलग पार्टियों से जुड़े लोगों के बीच हार जीत को लेकर चर्चा चरम पर पहुंचती जा रही है। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. दिल्ली के सभी सात लोकसभा सीटों पर छठे चरण में मतदान समाप्त होने के बाद बीजेपी और इंडिया गठबंधन में अपनी अपनी जीत का दावा किया। ऐसे में लोगों के बीच उलझाव की स्थिति बनी हुई है। क्या आखिर दिल्ली की सात लोकसभा सीटों पर किसकी जीत होगी, कौन किस सीट से जीतेगा? दिल्ली में प्रमुख पार्टियों के समर्थकों में इसकी चर्चा अभी से जारी है कि उनके उम्मीदवार को जीत हासिल होगी या नहीं, क्योंकि दिल्ली देश की राष्ट्रीय राजधानी है, इसलिए कम सीट होने के बावजूद यहाँ की हार जीत चर्चा का विषय बनी हुई है। दिल्ली में इस बार दो गठबंधनों के बीच आमने सामने का मुकाबला है। भारतीय जनता पार्टी केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली की सभी सात सीटों पर चुनाव लड़ रही है। बीजेपी के सामने इस बार आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन की चुनौती है। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी इस बार दिल्ली में साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। दिल्ली की सत्ता पर काबिज आम आदमी पार्टी चार सीट पर चुनाव लड़ रही है, तो वहीं तीन सीटों पर कांग्रेस ने उम्मीदवार उतारे हैं। वहीं राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में भ्रष्टाचार से लेकर सीएम अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी तक स्थानीय मुद्दे छाए रहे। बीजेपी भ्रष्टाचार और शराब घोटाले को लेकर आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल पर हमलावर रही, तो वहीं आम आदमी पार्टी ने सीएम की गिरफ्तारी को मुद्दा बनाते हुए केजरीवाल की गिरफ्तारी का जवाब वोट से अभियान चलाया। पानी, कनेक्टिविटी और व्यापारियों की समस्या भी चुनाव में मुद्दा बनी। पिछले लोकसभा चुनाव की बात करें तो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दोनों ही दलों ने अलग-अलग चुनाव लड़ा था। तब बीजेपी ने छप्पन पॉइंट नौ फीसदी वोट शेयर के साथ दिल्ली की सभी सात सीटें जीती थी। तब कांग्रेस बाईस पॉइंट पाँच फीसदी वोट शेयर के साथ दूसरे और आम आदमी पार्टी अट्ठारह पॉइंट एक फीसदी वोट शेयर के साथ तीसरे स्थान पर रही थी। क्योंकि लोकसभा चुनाव अब अपने आखिरी दौर में है, एक जून को आखिरी चरण की वोटिंग के साथ ही चुनाव खत्म हो जाएंगे और चार जून को नतीजे आ जाएंगे। लेकिन उससे पहले ही राजनीतिक हलकों में अगली सरकार को लेकर अलग-अलग भविष्यवाणियों और दावे किए जा रहे हैं। लेकिन अगली सरकार को लेकर सबसे सटीक भविष्यवाणी इस बात से की जा सकती है कि दिल्ली की सभी सीटों पर किस पार्टी ने जीत हासिल की। सत्रह लोकसभा चुनाव में से नौ बार दिल्ली की सभी सीटों पर एक ही पार्टी यानी कांग्रेस ने जीत हासिल की। पिछले लोकसभा चुनाव के नतीजे के से पता चलता है कि 1967, 1989 और 1991 को छोड़ दिया जाए तो हर बार जिस भी पार्टी ने दिल्ली में सबसे ज्यादा सीटें हासिल की, केंद्र में सरकार उसी की बनी। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।